नमस्कार दोस्तों, बहुत बहुत स्वागत करता हूं आप सभी का अपने YouTube चैनल Railgadh में। तो आप सभी को पता है कि जब से कोविड महामारी फैली है तब से भारतीय रेलवे जो है नए नए प्रयास कर रहा है, चाहे वो सोलर पावर प्लांट लगाने हो या फिर रेलवेज में नई तकनीक को लाना हो। भारतीय रेलवे इन पर लगातार जो है वो प्रयास कर रहा है और इसी के दरमियान भारतीय रेलवे ने कुछ ऐसा किया है जिससे अब रेलवेज़ की जानकारी आपको बहुत ही ज़्यादा सटीक मिलेगी। कहने का तात्पर्य ये है कि कौन सी ट्रेन कहाँ पे है, अब आपको एकदम एग्जैक्ट लोकेशन पता चल जाएगी। इसके लिए भारतीय रेलवे ने इसरो के साथ संगठन किया है। अब जो है भारतीय रेलवे में आपको सटीक जानकारी मिलने लगेगी। जानेंगे इस वीडियो में सारी जानकारी, कैसे ये काम करेगा, कैसे इस टेक्नोलॉजी को भारतीय रेलवे में लगाया जाएगा। वीडियो को अंत तक जरूर देखेगा। वीडियो को अभी तक लाइक नहीं किया तो लाइक जरूर कर दीजिए। चैनल पर पहली बार आए हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। दोस्तों, वर्तमान समय में क्या होता है कि लोगों को एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता चलती है कि कौन सी ट्रेन कहाँ पे है, तो लोगों को बहुत ज़्यादा समस्याओं का सामना करना पड़ता है। लेकिन भारतीय रेलवे के इस टेक्नोलॉजी के साथ साथ आपको रियल टाइम इंफॉर्मेशन की जानकारी समय समय पर मिलती रहेगी। भारतीय रेलवे पहली बार भारतीय अंतरिक्ष अनुसंधान संगठन यानी कि इसरो के द्वारा संगठन करके ट्रेनों पर निगरानी करेगा। इसरो अपने सैटेलाइट के जरिए इन पर निगरानी रखेगा और उनकी गति को हमेशा रीड करता रहेगा, यानी कि कौन सी ट्रेन कितनी स्पीड में चल रही है, कहाँ पे है, कहाँ पे कब पहुँचने की संभावना है, ये सारी आपको एकदम करंट लोकेशन के साथ पता चलती रहेगी। भारतीय रेलवे के सभी इंजन जीपीएस से ऑनलाइन किए जाएंगे। इंजनों में जीपीएस आधारित मशीन लगाने की प्रक्रिया जो है वो शुरू कर दी गई है। हालांकि ये प्रक्रिया पहले से भारतीय रेलवे के इंजन में लगाई जा रही है। तो प्रथम चरण में इस प्रक्रिया के दौरान भारतीय रेलवे में 2700 इलेक्ट्रिक इंजन में इस जीपीएस सिस्टम को लगाया गया है और आने वाले दूसरे चरण में तकरीबन 6000 इंजन में इसको लगाया जाएगा। भारतीय रेलवे का कहना है कि 2021 तक पूरे देश की जितनी भी ट्रेन्स हैं सब में यह सुविधा उपलब्ध करा दी जाएगी। दोस्तों, ऐसा भारतीय रेलवे ने क्यों किया? पहली चीज़, जैसे कि मैंने वीडियो की शुरुआत में बताया कि आपको एग्जैक्ट लोकेशन नहीं पता चलती कौन सी ट्रेन कहाँ पे है। दूसरी चीज़, यदि कोई ट्रेन 24 घंटे या फिर 12 घंटे 13 घंटे लेट होती है तो आप इस चीज़ की जानकारी अपने घर से ही ले सकते हैं और जब वो ट्रेन आने वाली हो तब आप प्लेटफॉर्म पे जाएंगे, जिससे जो है आपका समय भी बचेगा। तो इन सब समस्याओं का समाधान ढूंढने के लिए भारतीय रेलवे ने इसरो से कांटेक्ट किया और इस जीपीएस सुविधा को भारतीय रेलवे के सभी इंजनों में जो है वो जल्द से जल्द लगाया जाएगा। इसकी अंतिम तिथि 2021 रखी गई है और इसी दौरान भारतीय रेलवे इस कार्य को पूरा करेगा। देखते हैं भविष्य में इस पर क्या डिसीजन लिया जाता है भारतीय रेलवे के द्वारा। फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही था। वीडियो को लेकर के मन में कोई सवाल या सुझाव है तो आप नीचे कमेंट जरूर कर सकते हैं। वीडियो पसंद आया तो लाइक करके चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर लीजिए। मिलते हैं किसी अन्य वीडियो में किसी अन्य टॉपिक के साथ। तब तक के लिए वंदे मातरम, भारत माता की जय।